2024 में Vat Savitri Vrat कब है वीडियो में जानेंगे। नया व्रत शुरू करें या नहीं, जैसे नवविवाहित महिलाएं इस व्रत को करना चाहती हैं तो करना चाहिए या नहीं, क्योंकि खरमास मलमास लगा था। ऐसी स्थिति में वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। छोटा सा वीडियो है, आपके लिए काम का रहेगा। जैसे कि सुहाग का सबसे बड़ा व्रत इसे माना जाता है, कहा जाता है। यह व्रत पति की लंबी उम्र करता है, रोग संकट पीड़ा और संतान प्राप्ति में भी यह व्रत सहायक माना जाता है। तो 2024 में यह व्रत बहुत शुभ संयोगों के साथ हो रहा है। आप सभी नया व्रत शुरू करना चाहते हैं तो नव संवत्सर लग चुका है, चैत्र माह से नया वर्ष लग चुका है हिंदू कैलेंडर के अनुसार। तो आप सभी जो है नया व्रत शुरू करना चाहते हैं तो ज़रूर से कर लीजिएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। खरमास मलमास जो है अब पूर्ण रूप से समाप्त हो गया है और नया साल लग जाता है तो पुराने साल के नियमों को छोड़ दिया जाता है। तो ऐसी स्थिति में खरमास मलमास कोई मायने नहीं रखता, आप नया व्रत शुरू कर सकते हैं। नव संवत्सर है और बहुत राजी खुशी बहुत सुंदर तरीके से नए वर्ष के इस व्रत को आरंभ करें। नए वही जो नवविवाहिता हैं और कुंवारी कन्याएं भी इस व्रत को कर सकती हैं मनचाहा प्रेम प्राप्त करने के लिए। निश्चित ही आपके जीवन में सब सुख आपको प्राप्त होगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे अनुरोध है, वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, कमेंट्स में जय माता दी लिखना ना भूलें। बढ़ते हैं विशेष कार्य की तरफ। जैसे कि 2024 में इस व्रत को, वट सावित्री व्रत को 6 जून के दिन किया जाएगा। इस दिन जो है बहुत दुर्लभ संयोग हो रहे हैं जो कि अपने आप में अद्भुत है। इस दिन गुरुवार का दिन होने के कारण 6 जून को यह और अधिक श्रेष्ठ हो गया है। कहा जाता है गुरुवार का दिन जो है सौभाग्य के लिए होता है और सौभाग्य का सबसे बड़ा व्रत गुरुवार 6 जून के दिन 2024 में रखा जाएगा। इस व्रत को शुरू करें और वट वृक्ष के एक दिन पहले आप टहनी लाकर घर पर रख लीजिए और उसका जो है वट सावित्री व्रत के दिन पूजन करें। अगर वट वृक्ष पास में है तो उसकी पूर्ण विधान से पूजा करें, परिक्रमा लगाएं, विधि विधान से रोली चंदन मोली अक्षत समर्पित कर कर वट सावित्री व्रत की कथा सुने। अमावस्या तिथि जो है, जैसे कि यह बहुत विशेष अमावस्या के दिन रखा जाने वाला व्रत है। ऐसे में अमावस्या जो कि ज्येष्ठ माह की होती है, वह जो है विशेष तौर पर ज्येष्ठ अमावस्या के दिन इस व्रत को रखा जाता है। वह 5 जून शाम के समय सात बजकर फिफ्टी फोर मिनट से शुरू होगी और 6 जून शाम को छः बजकर सात मिनट पर समाप्ति होगी। मैंने शुभ मुहूर्त इत्यादि स्क्रीन पर दिया हुआ है, इस अनुसार आप अपने क्षेत्र के जो है विशेष नियमों के साथ इस पूजा को परिपूर्ण करें। धीरे धीरे चैनल पर संपूर्ण विधान के साथ जो है पूर्ण विधि के साथ किस तरह से व्रत किया जाता है इसका वीडियो भी मिलेगा, तो चैनल से जुड़िएगा और खूब सारा लाभ प्राप्त कीजिएगा। साथ के साथ इस व्रत को कई कई भक्तजन ज्येष्ठ पूर्णिमा के दिन भी करते हैं। महाराष्ट्र इत्यादि के क्षेत्र में, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड इत्यादि क्षेत्र में इसे अमावस के दिन, ज्येष्ठ अमावस्या के दिन किया जाता है। वीडियो उचित रहता है तो हर हर महादेव लिखना न भूलें, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।